हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? Aimless Routine के और एक एपिसोड में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे एक news आर्टिकल के बारे में जो कि Free Press जर्नल ने लिखा है। तो इस आर्टिकल का शीर्षक है Ram Gopal Varma to make film on journalist Arnab Goswami. तो ram gopal Verma जो कि जिनका ट्विटर हैंडल पे नाम RGV है, वो arnab goswami पे फिल्म बनाने वाले हैं। आपको पता होगा कि ram gopal Verma बहुत बड़े डायरेक्टर है, बहुत यानी बहुत सारी फिल्में बनाई हैं उन्होंने। तो उनमें से एक फिल्म arnab goswami के ऊपर बनाने की सोच रहे हैं। तो ये फिल्म एक्चुअली arnab goswami के अचीवमेंट्स पे नहीं, बल्कि जो हाल फिलहाल की जो बातें हैं, जो जैसा Arnab as a journalist behave कर रहे हैं, ये उसका पूरा कच्चा चिट्ठा है। टेक क्लोथ्स ऑफ his फसाड, तो पूरा उनका जो भी कच्चा चिट्ठा है उसका पूरा यानी दर्शन कराएंगे एज पर जो फिल्म बनेंगी, वो ram gopal Verma ने कहा है। तो आपको पता ही है कि arnab goswami जो कि एडिटर इन चीफ है रिपब्लिक टीवी के, और साथ ही साथ शेयर होल्डर भी है रिपब्लिक टीवी के। तो आ, उन्होंने ट्वीट किया है यानी ram gopal Verma में कि was shocked to see Arnab Goswami talking about Bollywood in such a horrible way. He called it the dirtiest industry ever with criminal connection. It's full of rapists, gangsters, sexual exploiter and what, what not. तो arnab goswami ने Bollywood को बहुत ही ख़राब तरीके से पॉइंट आउट किया है कि वो पूरा क्रिमिनल कलेक्शन से भरा हुआ है, उसमें भरे हुए रेपिस्ट भरे हुए, गैंगस्टर घरे भरे हुए। और, और सामने देखेंगे तो जानेंगे कि जो it beats me in what dumb way Arnab Goswami can combine the deaths of Divya Bharti, Divya Bharti, Jiah Khan, Sridevi and Sushant into one case and claim that murders, murderers is Bollywood. तो इन जो चारों का जो देहांत हुआ है यानी आर आई पी, तो इसका संबंध डायरेक्टली Bollywood से जु-, जुड़ा हुआ है। और अर्नब का कहना है कि Bollywood ने उन चारों को मारा है। और बोल और, आ, ram gopal Verma का कहना है कि ये सारे इंसिडेंट्स यानी 25 साल के टाइम स्पैन में जुड़े हुए हैं। तो ये कहाँ का इंसाफ है।
तो और हम अभी ram gopal Verma की ट्वीट्स पढ़ेंगे। And in all four cases of Divya, Jiah, Sridevi and Sushant there were completely different people and circumstances, जो कि ये बोलते हैं कि लोग अलग थे, सिचुएशन अलग थी, तभी भी अर्नब का जो दिमाग है वो इस पे ही खेलता है कि इन सबको Bollywood नहीं मारा है करके। और सामने लिखते हैं कि जो बड़े-बड़े नामी शख्सियतें जैसे Aditya chopra, करण जौहर, Mahesh bhat, Shahrukh khan, salman khan, ये सब क्यों डरे हुए हैं। बार्किंग शब्द का प्रयोग किया है जो कि कुत्ते के लिए किया जाता है कि क्योंकि बार्क यानी भौंकना होता है और कुत्ते ही भौंकते। तो लिखा है कि so many others are so scared of barking Arnab Goswami that you are hiding under the tables, कि आप छुप के क्यों बैठे हो, ऐसे कुत्ते भौंक रहे करके। और सामने लिखते हैं कि एडमंड बुर्के ने कहा था कि for evil to triumph it only takes few good man to be silent. शैतान अगर अपने क्या बोलते हैं जीत का डंका बजाता है इसलिए क्योंकि सारे अच्छे लोग चुपचाप बैठते हैं। तो अर्नब को यहाँ पे शैतान का दर्जा दिया गया है। और लिखते हैं कि the fact that he shout out such malicious lies about the industry proves that he might be actually as wrong in every other issue. तो ये जो Bollywood के बारे में इन्होंने जो टीके सब बोले हैं तो ये दर्शाता है कि ये जो बाकी भी टॉपिक्स जो उठाते होंगे वो भी यानी झूठे हो, हो सकते हैं। और सामने लिखते हैं कि इफ़ यू गाइज, जो कि नामी शख्सियत है, are scared that if you speak against him it might go against the current public sentiment, don't forget that it's him who arose that sentiment and your silence is making you all look guilty for sure. तो ये कहते हैं कि अगर जो भी नामी शख्सियत इसके, इनके खिलाफ आवाज़ उठाएगी यानी arnab goswami के खिलाफ, तो ये मत भूलो कि ये वो है जिसने खुद पहले आपके सेंटिमेंट्स को हर्ट किया है, यानी Bollywood के सेंटिमेंट्स को हर्ट किया है। और अगर आप शांत बैठते हो तो ये दिखाता है कि Bollywood ही गिल्टी है, यानी Bollywood ही आ, क्या बोलते हैं, Bollywood ने ही गलती की है, ये दर्शाता है इसको। और सामने लिखते हैं कि at least now all film industry people should come out and speak openly.
About Arnab's falsification instead of running scared scared like deer from a wild dog. ये बोलते हैं कि आप सबने सामने आके अर्नब के बारे में जो भी झूठे बयान उसने, उन्होंने दिए हैं, उसने दिए हैं, इसके खिलाफ आके बोलिए। आप ऐसे मत डरिए कि आप एक हिरन हो और आपके पीछे कोई जंगली कुत्ता भाग रहा है। और सामने लिखते हैं कि that guy is banking on fact that we don't have the spine. As long as he runs the debate, he will anyway make sure no one point out view no one's point of view is ever heard and that's his modus operandi anyway. तो ये बोलते हैं कि आ, ऐसा मत समझो कि Bollywood का कुछ यानी जो स्पाइन होता है, जो रीढ़ की हड्डी होती है, वो है नहीं। अर्नब अपने शो में सबको डिबेट करने के लिए बुलाता है और खुद ही यानी खुद ही खुद सब कुछ बोल देता है, बिना किसी की सुने, बिना किसी की कहे। तो यही उनका मेन डिबेट शो का उद्देश्य है कि किसी को ना बोलने दिया जाए और खुद के ही पॉइंट प्रूफ करे और खुद ही शो एंड करे। और सामने लिखते हैं कि I for I for one am feeling very strongly about this and decided to make film Arnab Goswami in which I will take clothes off his facade and and make him naked, exposing the length and breadth of all his vital corrupt stats. तो you know ram gopal Verma लिखते हैं कि ये एक फिल्म बनाएंगे उनके ऊपर जो कि उनका पूरा कच्चा चिट्ठा खोल दे, जो भी करप्शंस किए हैं उसके बारे में। अब आता है मेन, जो कि है फिल्म का टाइटल क्या रखेंगे। अर्नब द news Prostitute, ये उन्होंने नाम सोचा है। After extensive, extensively studying him and mulled on whether the tagline should be the news pimp or the news prostitute, thought both are relevant and I finally settled on prostitute for its sound. आप Prostitute का मतलब ढूंढ सकते हो गूगल करके, आप जान ही लोगे Prostitute क्या होता है करके, क्या यानी किसे कहते हैं, किस काम को कहते हैं। तो arnab goswami के जो फिल्म का नाम होगा वो होगा अर्नब द news Prostitute. और सामने लिखते हैं कि I know I use some hard language in this tweet to describe him, but I took a cue of them from our own dirty mouthed Arnab Goswami. तो ये लिखते हैं कि मुझे मालूम है कि मैंने कुछ गलत शब्दों का प्रयोग किया है, बट ये शब्द मुझे खुद अर्नब ने ही यानी एज अ क्लू दिए है, यानी मुझे एक क्या बोल सकते उसको, एक एक सबूत दिया है कि मैं इस, इन शब्दों का प्रयोग खुलेआम कर सकता हूँ क्योंकि अर्नब भी करते हैं। और सामने लिखते हैं, Whether you react to my film or not, I don't care a damn because my target audience is not going to be you, but it will be your viewers. I want to shake them up with the way I will expose in my film the back of your public <coughs> excuse public faces. तो ये लिखते हैं कि मेरे जो टारगेट टारगेट ऑडियंस है वो arnab goswami नहीं बल्कि उनके व्यूअर्स है, क्योंकि जो मुझे दिखाना है मैं वो व्यूअर्स को दिखाना चाहता हूँ। और सामने के ट्वीट में ये भी लिखते कि अगर arnab goswami ने इस फिल्म पे रिएक्ट भी किया या इसे यानी क्रेडिट नहीं भी दिए तो भी वो मेरे लिए एक बहुत बड़ी पब्लिसिटी होगी। और आखिरी में कहते हैं कि my last word of advice is that not making enough to create heroes in film and be heroes in films, but also important to stand up to villains. कि फिल्मों में हीरो बनना और हीरो बनाना तो आसान है, बट असली में विलन का सामना करना भी एक यानी हीरो की पहचान है। और लिखते हैं कि looks like we are criminal rape etcetera, it better we don't act like one by hiding, come out to face him like a man. कहती है कि अर्नब ने जो भी चार्जेस लगाए हैं रेपिस्ट बोल के, क्रिमिनल बोल के, तो जो भी नामी शख्सियत है, जो भी बड़े बड़े नाम है Bollywood के, उन्होंने सामने आके एक आदमी की तरह उनसे लड़ना चाहिए। और आखिर में वही वीडियो है कि अर्नब ने क्या बोला है, और यानी आप देख सकते हैं, मैं वीडियो प्ले करता हूँ।
The facade of Bollywood has begun to fall apart. The key players, the dark honchos, the controllers, the secrets, the cabal, the deep, dark, and most importantly, not just dark, the dirty secrets of Bollywood are being spilt out. Beyond the smoke screen of glitter, glitz and glamour, there is a more devious and dark side, a criminal side that is shushed and hushed. Cozy friendship with the underworld dons, or the continued and relentless sexual exploitation of talented young girls and boys.
With their casting couches or the hounding of outsiders by one very influential cabal. About how dirty Bollywood is.
Always talk, I'm sorry. I'm sorry. We have always talked against it.
Arnab ji, The dirtiest industry in this country, viewers.
I'm sorry. We have always
Arnab ji, Bollywood
The
talked against it.
is the manifestation.
dirtiest, dirtiest industry in this country.
Bollywood is the
Dirty.
I can't talk against it.
manifestation
In journalism,
The dirtiest
of Indian.
you don't dirty your hands.
industry in this country.
Arnab ji, Bollywood is the
No, I'm sorry, you don't
The dirtiest
manifestation of
dirty your
industry in this country.
Indian art and popular culture.
Do not, do not just.
Bollywood has had a series of killings. Mysterious deaths, they passed them off as suicide. Shame on Bollywood that a 19-year-old Divya Bharti mysteriously fell from the floor, from her balcony of her own home. Shame on Bollywood. Shame on Shahrukh, Salman, the whole lot
Arnab, Rabia has been through such a bad
Shame, shame on the
of them.
Rabia, Rabia,
Shame on them.
investigating agency.
Shame on them that Jiah Khan was found
Why didn't they
you know, Rabia,
dead. Her autopsy report claimed it was death due
Why didn't the investigating
why is this lady going
to hanging and
Arnab, why didn't the
on talking? Why don't
murder was ruled out.
investigating agencies, why they didn't come to the logical conclusion?
Arnab, you have to this you Arnab, Arnab, you have to bring down a fader.
Shame on all of you that you did not ask questions on how Jiah died.
This.
That Bollywood performs every year for the Mumbai police. They are a ring. A group of Ma- Maharashtra politicians, Bollywood, and the Mumbai police. Now this has become a very dirty ring, you know. Very dirty ring. And underworld, of course.
तो आपने सुना कि अर्नब ने क्या कहा, क्यों कहा। आखिरी में मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि फ़िलहाल के वक्त में ऐसा हो रहा है कि अगर एक सेब की पेटी है, जो एक एप्पल की पेटी है, और उसमें अगर एक एप्पल ख़राब है तो फ़िलहाल का जो टाइम है वो यही दर्शाता है कि पूरी एप्पल की पेटी ही ख़राब है। हम ये नहीं सोचते कि वो एक सेब ख़राब है, पर पूरे के पूरे एप्पल के पेटी को ही दोष देते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि यानी अब फ़िलहाल का जो मन स्थिति है वो यही चल रही है कि पूरे एप्पल की ही यानी पेटी को आप नष्ट कर दो तो वो सेब भी नष्ट हो जाएगा। तो इसी के साथ मैं ये news यानी एंड करता हूँ। आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ बताइए, like, comment, share, subscribe, notification दबाइए। तो ठीक है, मिलते हैं अगले किसी और news या किसी भी चीज़ के लिए, क्योंकि नाम तो Aimless Routine है, काम कोई एम के हिसाब से तो चलते नहीं है। चलो बाय।